नमस्कार मेरे प्यारे किसान साथियों, स्वागत है आपका आपके ही अपने YouTube channel Sadabad kesari पर। मैं हूं सोनू चौधरी। दिनांक आज 11 जनवरी 2024 दिन बृहस्पतिवार का हो चुका है। किसान साथियों, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण रहने वाली है। बिना स्किप किए अंत तक देखिएगा, तभी आप समझ पाएंगे कि इस वीडियो को आप लोगों तक पहुंचाने और जानकारी देने का क्या उद्देश्य है। तो जिन किसान साथियों ने अभी तक अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में ही बेल आइकन है इसे ऑल पर हिट कर लीजिए। इससे क्या होगा, जब भी हमारे द्वारा आलू से संबंधित हर जानकारी, हर वो गतिविधि, हर वो परिस्थिति की जानकारी डाली जाएगी तो यूट्यूब सीधा नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँचाएगा। किसान साथियों, इस समय पर सबसे पहले हम बात करेंगे गुजरात की, क्योंकि गुजरात में इस समय पर एक बड़ा इलाका, एक बड़ा हिस्सा, एक बड़ा क्षेत्रफल भयंकर ब्लाइट की चपेट में है और इससे किसान काफ़ी परेशान हैं। सबसे ज़्यादा स्थितियां विकराल हो रही हैं जो कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड खेती की है किसानों के द्वारा उसमें। दूसरे नंबर पर उनका खुद का राशन आलू जो कि कुफरी बादशाह और जो है पुखराज है, और यही वो कारण है कि गुजरात में ब्लाइट फैलने के बाद में किसानों द्वारा तमाम वो तरीके अपनाए जा रहे हैं जिससे कुछ फसल से बचाव हो सके। लेकिन ब्लाइट सभी को पता है कि एक बार फैल गई तो वो कभी किसी भी फंगीसाइड से नहीं रुकती है। ये तो शुरुआत में जो स्प्रे हो जाते हैं उसी से कंट्रोल में आती है। स्थितियाँ ये है कि यहाँ पर एक बड़ा क्षेत्रफल जो है वो बर्बाद हो रहा है, किसान खून के आंसू रो रहे हैं और उनकी कोई सुनने वाला भी नहीं है। मीडिया गुजरात की ने दो तीन दिन अखबार, दो तीन दिन चैनलों पर चला दिया, श्री गणेश कर दिया, लेकिन ब्लाइड किसानों की सारी जमा पूंजी और उनकी आर्थिक स्थिति को भी गड़बड़ा चुकी है। हर वो इलाका, दीसा हो, बनासकांठा हो, साबरकांठा हो, या जहां पर सबसे ज़्यादा आलू होता है मेहसाणा हो, सारा एरिया जिले के जिले गुजरात में बर्बाद हो रहे हैं। इससे उन कोल्ड मालिकों के और उन कंपनियों के माथे पर चिंता की लकीरें हैं, उनके चेहरे से हवाइयाँ उड़ गई हैं जिन्होंने किसानों से कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड खेती की थी और आज हालत भयावह हो चुके हैं। कुछ इलाकों में जहां पर ज़्यादा ब्लाइट फैली हुई है वहां पर किसान जो है, क्योंकि पुखराज आलू करते हैं तो खुदाई भी थोड़ा बहुत हो गई है, और कुछ ऐसे लोग फ्रॉड जिनका सगर सरगना एक खंदौली का व्यक्ति है, वो लोग अपने व्यापार में इस कदर अंधे हो चुके हैं, उन्हें सिर्फ मंदा ही मंदा दिखाई दे रहा है और कुछ दिखाई नहीं दे रहा है।
सबसे ज़्यादा नरक जो है इस खंदौली के आदमी ने कर रखा है। हकीकत वास्तविक बात यही है। और अहमदाबाद के इलाके के आसपास जो आलू होता है ना, वहाँ का एक सेठ था, बहुत बड़ा अपने आप को ईमानदार और बहुत बड़ा क्लाइंट बताता था अपने आप को, लेकिन इससे ज़्यादा भ्रष्ट और एमसी बहनचोद कोई नहीं है। रियलिटी यही है कि जो सच्चाई बताता है उसे जो है गालियाँ ही मिलती हैं। आज गुजरात बर्बाद है। मैं यूँ ही नहीं कह रहा हूँ, आप मेरे साइड में स्क्रीनशॉट भी देख रहे हैं जो किसानों द्वारा भेजे गए हैं कि सोनू भाई आप ही हमारे हमदर्द हो और आप ही इस चीज़ को दिखा सकते हो। इस बार हमारी कमर टूट गई, अब कोई चारा नहीं है। तमाम स्प्रे वगैरह जो वहाँ पर चलती हैं दवाइयाँ, वो सारी लगाई हैं, लेकिन कोई ब्लाइड कंट्रोल में नहीं आ रही है, बर्बाद हो गए हैं। निश्चित तौर पर उन किसानों की बातें सुनकर कलेजा सा बैठ जाता है। किसान प्राकृतिक आपदा की मार झेल रहा है। देश भर में पहले से ही ब्लाइट सबसे पहले जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी पंजाब में। पंजाब में ब्लाइट ने ऐसा कहर मचाया था और इतना हाहाकार मचाया था कि आलू पंजाब में खुदवा के ही मानी, पूरा आलू पंजाब में खुद गया। हरियाणा बचा है, हरियाणा में भी थोड़ा बहुत। उसके बाद में बात आती है उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश में जो आलू का गढ़, आलू की राजधानी कहा जाता है, सबसे पहले वहाँ पर ब्लाइट ने अटैक किया। पहले आया था अगैती झुलसा और इस समय चल रहा है लेट ब्लाइट। और लेट ब्लाइट से चाहे वो आगरा हो, आगरा का नज़दीकी इलाका फिरोजाबाद हो, अलीगढ़ हो, हाथरस हो, बरेली हो, बदायूं हो, संभल हो, बुलंदशहर हो, मैनपुरी हो, कासगंज एटा हो, इटावा हो, फर्रुखाबाद हो, कन्नौज हो, बाराबंकी हो, गाजीपुर हो, एक ऐसा इलाका जहाँ पर सबसे ज़्यादा आलू, चाहे वो उसमें हाइब्रिड हो, चाहे वो आगरा, हाथरस, फिरोजाबाद, मथुरा सैंतीस सतानवे हो, ये पूरी तरीके से पहले अगैती झुलसा और अब पछैती झुलसा, खेत के खेत मैदान उड़ रहे हैं। मैंने भी कल आपको खंदौली से दिखाया था, किसानों ने अपनी वेदना भी जाहिर की थी और साइज़ ये ये है, लेकिन जो खंदौली का सरगना है ना, उसे तनिक भी शर्म नहीं है, वो जूते खाने का काम कर रहा है कि आओ मुझे मारो। और स्थितियां इतनी विकराल हो चुकी हैं, खंदौली हो, सादाबाद हो, माठ हो, नौझील हो, मुरसान हो, सासनी हो, इगलास हो, खैर हो, जो सैंतीस सतानवे की बेल्ट है, ये भयंकर ब्लाइट की चपेट में है। प्रोडक्शन 40 भी निकल आए ना कट्टे का बीघा, वो भी बहुत मानना, नहीं तो लग नहीं रहा है कि 40 भी निकल आएगा।
स्थितियाँ बहुत ज़्यादा यहाँ पर विकराल हो चुकी हैं। अब एक दो खेतों को छोड़ दें, वो तो विपरीत में आ जाते हैं ना। तो ऐसे में बहुत बड़ी विकराल चुनौती इस समय पर किसानों के सामने बनी हुई है। पंजाब, उत्तर प्रदेश, गुजरात खत्म, प्रोडक्शन गिर गया। बंगाल की तो सभी को पता है और बंगाल की मार्केट की भी सभी को पता है कि स्थिर हो गई, ना एक रुपये डाउन जा रही है ना एक रुपये ऊपर, उसी जो रेट चल रहा है उसी पर निकल रही है। और साउथ में डिमांड बढ़ने से इस समय पर आलू के भाव में भी तेजी देखी जा रही है। नया आलू क्योंकि पुराना ख़त्म हो चुका है लगभग, और नया आलू जो है व्यापारियों द्वारा, कोल्ड मालिकों द्वारा अच्छे संबंध होने के बाद आड़तियों को सप्लाई किया जा रहा है और नए आलू के भी रेट में तेज़ी देखने को मिल रही है। लेकिन यहाँ पर कुछ लोग नए आलू को किसानों को अच्छे भाव भी नहीं लेने दे रहे हैं, जो कच्ची खोद में चल रहा है। इतना नकारात्मकता उनके किसानों के जहन में भर दी है, जहर भर रहे हैं, जहर, कि वो जो है उससे उभर भी नहीं पा रहे हैं। किसान साथियों, मंडी भाव पर नज़र डाल लेते हैं, क्योंकि आप लोगों को मंडी भाव भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आप लोगों के लिए चेन्नई मंडी से। चेन्नई मंडी में आज जो है उत्तर प्रदेश के आलू इक्कीस रुपये किलो से लेकर तेईस रुपये किलो, मदुरई की मंडी में उत्तर प्रदेश के आलू बीस रुपये किलो से लेकर किसान साथियों तेईस चौबीस रुपये किलो तक, तिरछी की मंडी में उत्तर प्रदेश के आलू उन्नीस रुपये किलो से लेकर बाईस रुपये किलो, तिरुपति में उत्तर प्रदेश के आलू बाईस रुपये किलो से लेकर पच्चीस रुपये किलो, तिरुवनंतपुरम मंडी में बाईस रुपये किलो से लेकर चौबीस पच्चीस रुपये किलो तक में आलू उत्तर प्रदेश के बिके हैं। बात करें सीलम मंडी की तो बाईस रुपये किलो से लेकर छब्बीस रुपये किलो तक बिके हैं। चिक आपकी बात करें बेंगलोर मंडी में तो उत्तर प्रदेश के आलू बेंगलोर की मंडी में अट्ठारह रुपये किलो से लेकर बीस बाईस रुपये किलो तक बिके हैं। चिकमंगलूर की मंडी में उत्तर प्रदेश के आलू बाईस रुपये किलो से लेकर चौबीस रुपये किलो तक और नीचे में सोलह रुपये किलो से लेकर अठारह रुपये किलो तक, क्योंकि कच्चे आलू में भी डिफेक्ट होता है। हुबली मंडी की बात करेंगे तो हुबली मंडी में उत्तर प्रदेश के आलू जो है अठारह रुपये किलो से लेकर बाईस रुपये किलो की दर पर बिक रहे हैं। दासनपुरा की मंडी में उत्तर प्रदेश के आलू अठारह रुपये किलो से लेकर बीस रुपये किलो की दर पर बिक रहे हैं। किसान साथी बात करेंगे मुंबई मंडी में तो मुंबई मंडी में वीवीआईपी उत्तर प्रदेश के आलू जो है उन्नीस रुपये किलो से लेकर बाईस रुपये किलो तक हैं। और अगर बात की जाए पीले आलू जिन्हें ख्याति बोलते हैं वो दस रुपये किलो से लेकर चौदह रुपये किलो, पीली मिट्टी के कच्चे वाले बारह रुपये किलो से लेकर तेरह रुपये किलो, काली मिट्टी के कच्चे नौ रुपये किलो से लेकर बारह रुपये किलो तक की दर पर किसान साथियों बिक रहे हैं। तो कुल मिला के स्थितियाँ बहुत ज़्यादा सामान्य हैं और अच्छी हो चली हैं और आशा है कि ये और आगे भी ऐसे ही चलती रहेंगी। इसके इतर आज जो है अभी नौ सौ साठ रुपये से ऊपर सादाबाद हो या खंदौली हो, इसमें अभी कोई व्यापारी ऊपर नहीं बढ़ा है। सभी अब जो है नौ सौ साठ रुपये तक ही सीमित रह गए हैं। सौदे अभी से बुकिंग की जा रही है और ये बात बिल्कुल फैक्ट है। और निश्चित तौर पर ये साल आप लोगों को सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा देने वाली है। इसे लिख लेना। वीवीआईपी आलू होगा तो इससे ऊपर भी जाएगा। और कोई अगर ये कह रहा हो कि नहीं जाएगा तो शर्त लगा ले, वो किसान नहीं है फिर जो ये कहता है कि नहीं जाएगा और वो कह रहा है कि सोनू चौधरी आलू नहीं बिकने देगा या सोनू चौधरी हमें आलू नहीं खरीदने देगा, निश्चित तौर पर ना बिकने देगा ना खरीदने देगा, क्योंकि किसान की लागत, किसान की जमा पूंजी इस आलू में है और उसका जो बेनिफिट है वो आप लोगों को सोनू चौधरी लेने दे देगा, क्योंकि तुम लोग गिद्ध की तरह किसान के ऊपर नजरें जमाए बैठे हो। कुछ किसान भी बहुत ज़्यादा ज्ञानी बन रहे हैं, वो कह रहे हैं अरे ये नहीं होगा, तो भैया ये नहीं होगा तो बेच लो यार, कौन मना कर रहा है। अगर कोई आपके 600 लगा रहा है तो दे दो, मुझ पे क्या फ़र्क पड़ता है, क्योंकि आलू तो तुम्हारा ही है। मैं तो एक कोशिश कर रहा हूँ कि आपका आलू साढ़े सात सौ रुपये से कट्टे से ऊपर बिके। और जो तुम्हारे अंदर नकारात्मकता का भाव कोल्ड मालिकों और व्यापारियों ने बना रखा है कि ये नहीं होगा वो नहीं होगा, इसे सोनू चौधरी कहते हैं। कभी भी परखा होगा जब ये बात पत्थर की लकीर मिली होगी कि ये है तो ये है, लेकिन उसके लिए आपको इंतज़ार भी करना पड़ा होगा, लेकिन सच्चाई ज़मीन पर ही मिली होगी। अगर आज ये तुम्हारे सामने बैठा हुआ सोनू चौधरी कह रहा है ना कि आलू सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा बिकेगा, इसे कोई माई का लाल मेट नहीं सकता है। ये ध्यान रखिएगा, आलू सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा ही बिकेगा। और ये दावे के साथ कह रहा है कि सोनू चौधरी इतनी मेहनत कर रहा है किस लिए, कि आपके आलू के छः सौ और सात सौ रुपये बिकवाने के लिए। जितने बड़े तुम ज्ञानी हो ना, तुम किसान नहीं, किसान के भेष में बैठे हुए भेड़िया हो, किसानों के दुश्मन हो। मैं ये आप खुद के कह रहा हूँ, जो तुम लोग कमेंट करते हो, जो तुम कॉल मोबाइल पे बात करते हो, अरे तुम्हें तो फक्र होना चाहिए, तुम्हें तो गर्व होना चाहिए, कोई व्यक्ति हमारे हित में लड़ रहा है और हमारा आलू जो है 800-900 के ऊपर के बिकवाने के वो कर रहा है, कोशिश कर रहा है कि इस तरीके से कैसे भी किसानों का आलू हज़ार नौ सौ रुपये कट्टा बिके। लेकिन तुम्हारी नियति क्या है? तुम्हारी नियति वही है कुएं की मेढक की तरह। इससे आगे आप बढ़ना ही नहीं चाहते हो, क्योंकि आपका लास्ट हो जाता है छः सौ रुपये। ये देखते हो कि अरे नहीं होगा, अरे हम कह रहे हैं ना, आगे निकल के देखो, तुम्हारा पूरा 2024 आपका स्वागत करने के लिए बैठा हुआ है तेजी के साथ, और आपको आलू के अच्छे रेट मिल के ही रहेंगे, कोई नहीं रोक सकता है। लेकिन आप इस दलदल से तो निकलो। लोग कमेंट करने लग जाओगे ये किसान विरोधी बातें सिर्फ व्यापारी करते हैं या कोल्ड मालिक करता है। किसान है, किसान को हमेशा अपने उत्पाद को तेज में ही देखता है और तेजी उसको मिलकर रहती है। अगर किसी किसान ने ये सोच लिया मेरा उत्पाद हज़ार रुपये का है और मैं हज़ार रुपये से नीचे नहीं बिकूंगा, तो निश्चित तौर पर उसका उत्पाद एक हज़ार रुपये प्रति कट्टा ही बिकेगा।
लेकिन अगर नियति बना ली है तो उसे न मैं बैठ सकता हूँ ना ही वो, क्योंकि आप जो है कोल्ड मालिकों को और व्यापारियों को और जो मंदड़िया बैठे हुए हैं उनको पूरा मौका दे रहे हो पाँच सौ छः सौ रुपये, क्योंकि वो क्या है, हमारा तो एक किसान कह गया था छः सौ रुपये में हमारा ले लो, तो उन्हें तो आपने बैठे बैठाए हाथ में हलवा दे दिया खाने के लिए, क्या वो तुम्हारा भला कर सकेंगे? अरे ठोके गो जिगरा कि नहीं देंगे नौ सौ रुपये कट्टा से नीचे, तब तो हमारी बात बनेगी, तब तो आपको आलू के अच्छे दाम मिलेंगे। और यही तुम्हारे नियति बना रखी है कि अरे पाँच सौ छः सौ रुपया में मैं दे दूंगा, कोई आ जावे और मैं दे वो कर दूंगा वो कर दूंगा। तो ये सिर्फ किसान विरोधी बातें होती हैं, ये ना सिर्फ कोल्ड मालिक और मंदड़िया गैंग के लोग करते हैं और व्यापारी करते हैं। अरे इस जोश और खरोश के साथ बातों में, वाणी में, अपनी में एक भारापन लाओ, जिससे एक उम्मीद बने, एक आपको अच्छे आलू के रेट मिले। ये नकारात्मकता छोड़ो, हाथ जोड़ के निवेदन है। बहरहाल किसान साथियों, उद्देश्य सिर्फ इतना ही है कि आपका आलू अच्छे दरों पर, वो भी खेतों से ही हज़ार रुपये प्रति कट्टा उठवा दिया जाए, इसी कोशिश में लगे हुए हैं। और निश्चित तौर पर ये प्रयास भी बहुत जल्द सफल भी होंगे और इसके लिए हम बखूबी मेहनत भी कर रहे हैं, जिसमें आप लोगों का सहयोग अपेक्षित है। इसलिए सभी किसान एकजुट हो जाएं और अपनी वाणी में भारेपन लाएं, अपनी बातों को हल्का ना करें, अपनी सोच को हल्का ना करें, अपने सपनों को हल्का ना करें। भारी भरकम बनो, भारी भरकम बात करो। आलू बेचना है तो हज़ार रुपये कट्टा का सौदा है, करो करो मत करो, हम तो लेंगे सोलह सौ रुपये कट्टा के दाम। यदि आप दिल से ये कहने लग गए तो निश्चित तौर पर दुनिया में ऐसी कोई भी ताकत नहीं है जो आपका आलू छः सौ रुपये कट्टा खरीद के दिखा दे। सब किसानों को गोल होना पड़ेगा अगर आलू के अच्छे दाम लेने हैं तो। बाकी आप लोगों का काम है, आप जैसा उचित समझें वैसा कर सकते हैं। हमारा काम आप लोगों को एक मोटिवेट करना था और आप लोगों का आलू अच्छी दरों पर बिकवाने का था, और हम इस प्रयास में सफल भी होंगे। ये हमने प्रण लिया है अपने आप से कि हम आपका आलू अच्छी रेटों पर बिकवाते रहेंगे। अगर जो हमारा समर्थन करते हैं वो हमारे साथ रहें, और जो उन्हें लगता है कि नहीं होगा तो वो अपना आलू बेच सकते हैं, चाहे वो तीन सौ में बेचें चाहे पाँच सौ में बेचें। लेकिन जो हमारे साथ हैं वो ये अभी से शपथ लें कि हम जो है नौ सौ रुपये कट्टा से नीचे नहीं देंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। तो निश्चित तौर पर आपको आलू के अच्छे रेट इस बार मिलेंगे मिलेंगे, कोई नहीं रोक सकता है। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।